जय हिंद दोस्तों, भारत को वीटो मिलेगा तब मिलेगा, लेकिन उससे पहले भारत ने वीटो धारक देशों से एक मांग की है। मांग नहीं तो एक प्रस्ताव ही पेश किया है, जिस पर भारत सभी देशों का समर्थन चाहता है, खासकर तो पांचों वीटो धारक देशों का। और अगर भारत को इस बार जरूरी समर्थन नहीं मिला तो भारत कड़ी कार्यवाही करेगा, इसके संकेत भी भारत ने यूएन को दे दिए हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, चलिए इसे विस्तार से समझते हैं। देखिए, भारत की ओर से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में एक आतंकवाद निरोध को लेकर प्रस्ताव पेश किया गया है और प्रस्ताव ये है कि भारत ने दुनिया भर के देशों से हिजबुल्लाह को आतंकी संगठन घोषित करने की मांग की है। वैसे देखा जाए तो हिजबुल्लाह को कई देशों ने प्रतिबंधित कर रखा है, लेकिन यूएन और उसके वीटो धारक देशों की ओर से इस संगठन पर लीगली कोई भी प्रतिबंध अभी तक तो नहीं लगाए गए। अब इसके पीछे का सटीक कारण तो नहीं पता, लेकिन एक्सपर्ट्स का मानना है कि कहीं ना कहीं आज भी हिजबुल्लाह जैसे कई आतंकी संगठनों को अमेरिका समेत यूरोपियन देश वेपन की सप्लाई करते हैं, ताकि हथियार बेचकर मोटे पैसे कमाए जा सके। और आपको तो पता ही होगा कि कश्मीर घाटी में सेना जिन जिहादियों को पकड़ती है उनके पास से अमेरिकन एम फोर राइफल्स बरामद होती है। अब एम फोर राइफल पाकिस्तान या चीन तो नहीं बनाता, तो फिर ये असॉल्ट राइफल्स इन जिहादियों को कहाँ से मिलती है, ये भी सोचने वाली बात है। चीन भी इसलिए हिजबुल्लाह के खिलाफ वोट नहीं करता क्योंकि उसे भी भारत विरोध में अभियान चलाने के लिए इन जिहादियों की मदद चाहिए। आपको याद होगा कि चीन ने अब तक चार बार वीटो लगाकर मसूद अजहर को ब्लैकलिस्ट होने से बचाया है, जबकि भारत के सभी प्रस्तावों को खारिज किया। लेकिन इस बार भारत इन सब देशों की हरकतों से तंग आ चुका है, इसीलिए भारत ने हिजबुल्लाह को फिर एक बार प्रतिबंधित करने की मांग यूएन से की है। इजराइल ने भी बीते दिनों लेबनान में मौजूद हिजबुल्लाह को ब्लैकलिस्ट करने को कहा था, लेकिन उसकी अर्जी भी किसी ने नहीं सुनी। पर भारत का कहना है कि अगर हमारी बात किसी वजह से खारिज की गई तो हम अपने हिसाब से इस संगठन पर कार्यवाही करेंगे, फिर हम किसी के भी सवालों को जवाब देना जरूरी नहीं समझेंगे, क्योंकि ये संगठन कोई विश्व शांति वाला काम तो नहीं कर रहा जिसके हर एक अपराध को हम बस देखते रह जाए। भारत ने साफ कहा है कि इस संगठन के प्रति वीटो धारक देशों की क्या मजबूरी है वो तो हमें नहीं पता, लेकिन हम चुप नहीं बैठेंगे। अगर ये दल हम पर हमला करता है तो हमारी ब्रह्मोस भी पलटवार के लिए तैयार ही है। फिर ना हम यूएन की सुनेंगे ना ही वीटो धारक देशों की। क्या दोस्तों आपको नहीं लगता कि अमेरिका और चीन ये दोनों आतंकवाद को सबसे ज्यादा बढ़ावा दे रहे हैं? अपने विचार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर करें। जय हिंद।